मौमिने, आप आपके सामने दाके अंसर अबास अन्वी आप सर्वोता पड़ेंगे, मिलके बावादे गुलान सर्वार आप हुसाइन के अज़दारों मिलके उन शेहदादों को पुरसा दे जिनकी मियत पे जाइनब जैसी मां भी नहीं हुई मौला तुमारी है कबोर फर्माए अज़दाराने मजलू में करबला ऐसे रोना जैसे जवान की लाश पे मां रोती है क्योंके ये वो दो शेहदादे हैं जिनकी मियत पे सैनब जैसी मां रोने के लिए नहीं आई अज़दारों आपकी हाए के लिए रिवायत पडू शाम गरीमा शिमर मलूर सजाद से गदर सजाद मुझे बता इन बच्चों की मां मर गई है रो के मेरा मौना काता है हो इसी मरतान न न दे मां जिन्दा है वो अकबर को रोती है सार पे मातम करना जितने उम्मती बैठे हो हाए करो तुमारी मर्जी जितने सेयद बैठे हो तुम पे वाजब है निशे अज़दातों की सहादत पे मातम करके रोना क्योंके आज दुनिया के जिस कोर्णे में भी जाओ जो भी सेयद मिले न उसे पुछो तू कौन सर सेयद है कोई कहता है मैं हर्भी हूँ कोई कहता है मैं जैनलाब दीन की अलाद हूँ कोई कहता है मैं जाफरी हूँ कोई कहता है मैं काजमी हूँ कोई नहीं कहता है मैं जैनलाबी सेयद हूँ आज के बाद कभी न कहना जाइनब ने दो बेटे दिये हैं और इस हुरसेन पे जाइनब आलिया ने बूरी नसल कुर्वाल कर दी मातम करना हूँ मातम कर अदादारो जब शामे गरीगा ये मेरे बंदे हाथ ने जितने सेद बैठी है आगर दिल के चोट लगे मुझे माफ कर दे न मैंने का इन बच्चों की लाज पे मा रोने के लिए नहीं आई ये मेरे बंदे हाथ है जब आखाजादियां वापस मदीने आई ना मदीने में सेदों की हवेली में हो रही थी मजली से मस्तुरात में खड़ी पर रही थी अली की बेटी अकबर का जीन से उतरना ये सजाद के सामने जनाब अबदुल्ला करते बेटा सजाद तू वक्त का इमाम है अगर तू इजाज़त दे मैं जैनब को गर वापस लेके जाओ अज़ादार सेदों साजदी रो कैते चचा अबदुल्ला तुझे इजाज़त लेने की क्या जरूरत है यूँ चलते चलते मस्तुरात के सामने आकर सजाद खड़े हुए अब जुरत नहीं हुई जो जुबान से कुछ बोले हुसैन के बैटे ने रोना शुरू किया रोते सचाद को देखा जैनब आलिया ने बुर्गा उठाया पास से खजर के कहते मुझे पता है तुछ से नहीं कहा जाएगा मैं खुद चल के जाती हूँ हाए करना अददर और यूसैन भी आलिया ने जनाब फिजा को सात लिया जनाब अबदल्ला के द्रवास पे आके रुकी रुक के चीज मार की अली की बेटी रोई जनाब फिजा रोते हैं अली की बेटी बैई हुसैन का उतरना याद आया रोक कहती नहीं भूलती हुसेन की तेरा जर्वे फिर अक्बर याद आया नहीं भूलती अक्बर की बर्ची फिर पता तो सही आज साल के बाद ऐसे क्यों रोई रोक कहती अमा विजा आज साल के बाद मुझे मेरा ओन याद आ गया अमा मुझे मेरा मुहम्मद याद आगिया मौला तुमारी हाई तुमूर फर्माए बख सारा मजबूर छोड़ दिया करपला का मेदान सारे सेदाद आते हुसाइन से यादत लेक जाते अब जो सेयर बेट जम्ला है के लिए इशारे के साथ पढ़ने लगा हूँ यूँ एक दफ़ा बादशा हुसेन गुदरने लगे या सामने से आलिया की जोड़ी यूँ पंजों के बाल उंचा होके खड़ी हुई मुझे नी पता किस को ये जम्ला समझ आया और किस को समझ नहीं आया पंजों के बाल बुलंड होके ते चच्चा हुसेन हमारा कभी कोई कासिम से चोटा है अध़ दराने मजलूमे करवरा गैसे भी थी इशाज़त मिली मा के खैमे में आये रोकते अमान इशाज़त दे हम जंग करने के लिए जाएं अलिया की वादाई जंग के लिए जाओ लेकिन एक वसीयत याद रखना जब फुराद के किनारे पे पहुंचआ पानी को न देखना हुसेन की सगीना भ्यासी है और अन तू याद रखना करवला है जागीर अलियकबर की अलिया की जागीर में न गिरना करवला से वाहिर जाके गिरना जितने जवार बैटे उ मेरी ताइन करना आज भी आउन करवला से नाव मीन वाहिर है अज़दारो लड़ते लड़ते शहजादे अमर سाद के खेमे के करीम आये चनाब आउन ने इसके खैमे में नेज़ा मारा नेज़ा मारा बाहिर निकल तुने मेरे चाचे हुसेन को गरीब समझा है तुने हमारे अत्वर को मारा आखरी दो जुम्रे अददारों यू चलते चलते शेजातों ने कोई जंग की लोगों को बबा चला अली के नमास से लड़े हैं जाए तुम लड़ रहे हो तुम्हारी मां के खैने को आग लागई है अब जो आउन ने पलट के देखा एक मलाउन नेज़ा पहलों पे मारा आउन गोड़े से गिरने लगा रोके ते चल्दी कर मुझे करबला से वही लेगजा यू करबला से वही आउन का गोड़ा आया माते प्यात रगद चाचा हुसेन बेटे का सलाम हो लानत हो सनान मलाउन पे इसमल्ला उनने तीर कमान में रखा इसने कव्दीर कमान से छोड़ा तीर आके आउन के हाथ पे लगा आज भी जैनब का बेटा कबर में लेड़ की करता है अकबर के बापा तुझे आउन को सलाम असला आज़तार और आखरी जुम्ला यूँ शेदा के जीद से गिरे हुसे इन पहन के खेमे में आए रोकते बहन इजाज़त दे तेरे बेटों को लेने के ले जाओ रोक जैनब की वाज़ाई भाया बता मेरे बेटे कर बना में गिरे या बहिर गिरे हुसे रोकते तेरा आउन नौमीर बहिर गिरा है रो क्या जगति तू आन को उत्वाने जाएगा नाव मीरचाद के जाएगा फिर नाव मीरचाद की आएगा मैं अली की बेटी तुझे कहती हूँ जहां तीरा है वही रहने दे उतनी देर मेरे सामने बैठ और मैं तरे चहरे की जी भर के दिखाना दे बारी